देखेंगे 1225 का vargarmul कितना होता है। vargarmul को हम कैसे लिखते हैं? अंडर रूट से लिखते हैं। यहाँ पर हम भाग विधि काम में लेंगे। कौन सी विधि काम में लेंगे? भाग विधि। भाग विधि में करना क्या है? बिल्कुल सिंपल है। हमें आपके दाएं हाथ से बाएं हाथ की ओर दो दो अंक के जोड़े बनाने। इसमें आप ऐसे खुद को question पूछकर समझ सकते हैं कि आप स्टेप फर्स्ट क्या करेंगे। क्या करेंगे? जोड़े बनाएंगे। अंदर में कितना आ गया? बारह। अब इसके लिए हम एक संख्या का चुनाव करेंगे। यह संख्या लेंगे हम एक से लेकर नौ तक। ऐसी कौन सी संख्या लें जिसका खुद के साथ गुणा करने पर हम बारह के निकटतम वैल्यू प्राप्त कर लें या बारह ही मिल जाए, यानी बारह से बड़ा ना हो। लगाओ दिमाग। तो हमने लिया तीन गुणा तीन कितना होता है? नौ। देखिए बारह के नज़दीक है, यानी बारह से बड़ा नहीं है, तो हमने लिया तीन गुणा तीन कितना होता है? नौ। एक बार जिस संख्या को लेंगे यहाँ ऊपर लिख देंगे, फिर अगले स्टेप में इसको जोड़ना है, इसको घटाना है, ऊपर से जो दो अंक हमने अंडरलाइन किया उसको यहाँ नीचे ले आएंगे। फिर वही लगाओ दिमाग, इसके साथ कौन सी संख्या लें उसका गुणा करें कि इससे बढ़ाना है। तो भाई मैं पाँच लेता हूँ, पाँच का गुणा करता हूँ, पाँच चौड़ी पच्चीस, दो क्रिया गया, पाँच अंक तीस और दो बत्तीस। किसको लिया हमने? पाँच को, तो एक बार यहाँ ऊपर लिख दो, फिर घटाया जीरो आ गया, जीरो आ गया, आगे यहाँ कोई अंक नहीं है, मतलब प्रक्रिया पूरी हो गई। यह जो वैल्यू बना है कितना? थर्टी फाइव। यह आपका क्या है? answer है। तो इसको आप ऐसे आसान तरीके से समझ सकते हैं। तो Surendra khilery YouTube पर सर्च करें और हमारे अन्य video देखें।